पर आज चलिए फोकस में रहेंगे शुगर काउंटर्स क्योंकि सरकार ने चीनी कंपनियों के लिए एक राहत दी है जहांप एथनॉल उत्पादन के लिए गन्ने के जूस और मुलासस की सप्लाई को लेकर लगी पाबंदियों को हटा दिया गया है आई इस पर और जानकारी करिदे हैं हमारे संबादा समीर दिक्षित हमारे साथ हैं यह पूरी डीटैल के लिए समीर बताएगे क्या कुछ फ़बर और शुगर कंपनियों और साथ ethanol बनाने वाली कंपनियों के लिए बड़ी राहत की बात है सरकार ने जो शुगर कंपनियों या फिर ethanol बनाने वाले कंपनियों पर यह जो पावंदी लगाए थी कि वो शुगर केन जूस या सिरफ का या फिर B-heavy मुलासेश या C-heavy मुलासेश का इस्तमाल नहीं कर सकती है एथनॉल बनाने के लिए यह पावंदी आप हटा लिगई है Department of Food and Public Distribution के तरफ से जो नया आदेश जारी किया गया है उसमें यह राहत देते हैं कहा गया है कि आप शुगर कंपनिया या एथनॉल कंपनिया वो शुगर केन जूस या सिरफ का इस्तमाल कर सकती है एथनॉल बनाने के लिए B-heavy मुलासेश या C-heavy मुलासेश का भी वो इस्त प्लबदिता को सुनिशित करना साथ जो शुगर की कीमते हैं उनको भी नियंदरत रखना और इसके अलावा जो एथनॉल ब्लेंटिंग टार्गेट है सरकार का उसके लिए जो एथनॉल कंपनी है या शुगर कंपनिया है उनको प्रसाहित करना कि वो चावल या फिर मेज के जरी बूर एथनॉल बना सकती है एक और रहत की बात ये भी है कि अब ये जो एथनॉल बनाने वाले कंपनिया है ये फ्सी आई पूड कॉर्पेशन ऑफ इंडिया के जो ऑक्षन प्रसेंस होता है चावल को लेकर के उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते है यानि कि चावल का और प्रसेस के जरीए वो उसको खरीज सकती है और इस चावल के जरीए भी वो एथनॉल प्रडक्शन में उसका इस्तमाल कर सकती है तो ये बड़े फ्रस्क्रेशन सरकार के तरफ उठाएगे हैं इससे सरकार को उमीद है कि ना सिर्फ जो एथनॉल ब्लेंडिंग वासल करता है बलकि चीनी कंपनियों को एथनॉल पनाने वाले कंपनियों के लिए राहत बात होगी और ये एकनॉमिक साइटल को आगे बूस्ट करेगी जो बिलकुल समीर बहुत बहुत शुक्रिया ये पूरी खबर हमें समझाने के लिए तो जहां पे शुकर कंपनी के लिए एक पॉस्टिफ ट्रिगर साबित हो सकती है खबर क्यूंकि आपको याद हो का पिछले साल जब ये रिस्ट्रिक्शन लगी थी इतना और प्रड़क् उनका भी स्वागत करेंगे शो में गुद मॉर्निंग विनीजी सबसे पहले तो आपसे शुकर काउंटर्स पे ही टेक लेना शाहेंगे फाइनली एक रहत की खबर आती हुई दिखी है ये पूरे स्पेस में विनीजी एक मिठास लौटी है हाला कि हम ये भी देख रहे हैं क कि अभी एक्सपोर्ट बैंड को लेकर क्या कुछ खबरे आती है पर आपकी क्या अनालिसिज है ये खबर कितनी पॉस्टिव साबित हो सकती है सेक्टर के लिए डेफिनेटली बहतरीन पॉलिसी है ये आप प्रॉफिट मैसिमाइज कर पाएगी कंपरी अपने ऑप्टिम कप इनके सबके मार्जिन एक्सपेंड होंगे वॉल्यूम्स बढ़ेंगे और हमें लगता है प्रॉफिट में भी काफी रहात मिलेगी तो हम डेफिनेटली ये सेक्टर को बाई देंगे पलरामपूर्ट चीनी त्रिवेणी शुगर और अन्यदा सारे कंपनीज डेफिनेटली के बेनिफिट करेंगे तो ये पॉस्टिव मानी तो जरूर जा रहे है ये खबर और साथ ही जितनी उनकी शमता है वो फुल कपासिटी पे आती वे दिख सकती है कुछ टॉप रेकमेंडेशन भी विनीजी ने दी और टेक्निकली भी काई समय से हम ये काउंटर जो हैं आपक करेंगे हैं